बढ़का समचार देखे के बाद अब बेरा है खबर 36 के तब बीते 12 फरवरी के दर्मियानी रात पामगड मा एक घर मा आगी लगा के परिवाला जिंदा जलाय के प्रयास करे गए रही है जेकर खबर हमन आप माला नियूस 36 के द्वारा दिखायर गए रही है ये मामला मा पुलिस ला आरोपी ला पकड़े मा कामयाभी मिल गए देखवे रिपोर्ट जांजगीर चांपजिला के पामगड थाना छेत्र मा पाच्छो तीन मा हमा होई सिलसिले वार आगजनी के घटना के आरोपी अव उखर सहयोगी पुलिस के गिरफ्ट मा आ गये है पुलिस के अनुसार मुख्य आरोपी 36 गड़ ससस्त्र बल मा जवान है प्रेम मा असफल होई के कारण ये भारवदात ला अंजाम देवद रहिस आरोपी लाप पकड़े मा पेट्रोल पंप के CCTV फूटेज हा अहम सुराग बनेज गौर तलब है कि अरोपी द्वारा बारा फरवरी के पेट्रोल डार के एक घर मा आगी लगाए ले मा और ओखर दू लईका मन के आगी मजलसे के बाद पुलिस या जांच स्तेज होई रहिस जेखर बाद आसपास के पेट्रोल पंप के CCTV फूटेज खंगा ले गे इस जेनमा दूनों आरोपी मन के पहचान होई से पामगण पुलिस ये मामला मा कारिवाई करत हुए सीएफ के जवान दूरगेस पाटले पव उखर सहयोगी गोविंद पाटलेला कि रफतार कर लिये हैं पुछ ताचमा आरोपी मन एकर अलावा तीन अन्य आगजनी के घटना कारिद करे के भी सुईकार करे लिये हैं जेनमा तकरीबन आज मोटर साइकल जरके खाग होगे रहिस एक ससत्र वल के जवान के आरोपी बने के पिछु के मुख्य वजह असफल प्रेम कहानी है दरसल नर्यरा के रहिया आरोपी दुर्गेश पाट ले एक युवती ले प्रेम करत रहे। फिर लड़की के परिवार जैन की पामगड मरे थे आरोपी दुर्गेश ला पसंद नही करत रहे। जेकर वज़ा ले लड़की के परिवाद जीहां भी किराया मर है उहें आरोपी दुर्गेश आगजनी के घटनाला अंजाम देह लगेश ये आगजनी के घटनाले पामगड छेतर के लोगन मन दह सत्मा जीवन जीवा मजबूर हो गए रहें उहें आगजनी के ये घटना पुलिस बर घला मूर पिरा बन गए रही है पामगड ले डिजिटल रिपोर्टर विजय टंडन के रिपोर्ट